राजस्थान माद्यमिक शिक्षा बोर्ड ने दस्वी कक्षा के रिजल्ट में पाली जिले के लड़कों ने इस पार कमाल कर दिखाया है। जानिए, कौन-कौन से टॉपर्स ने जिले का नाम रोशन किया और क्या है उनके आगे के सपने। सोजत रोड सीनियर सेकेंडरी स्कूल के शुभम राठोड ने 97.67% अंखासिल कर पूरे जिले में टॉप किया है। शुभम के पिता शिक्षक हैं और उनके पच्चेनों पर चलते हुए शुभम ने यह शांदार सफलता पाई है। उनका अगला लक्ष है डॉक्टर बनकर समाज की सेवा करना। पाली के रहने वाले हिमेश चारण ने भी 94.67% अंखासिल किये हैं। हिमेश ने अपनी सफलता का श्रे अपने परिवार को दिया है। उनका भी सपना है डॉक्टर बनकर लोगों की सेवा करना। पाली जिले का कुल रिजल्ट 91.92% रहा जिसमें लड़कों का प्रतिशत 92.12% और लड़कियों का 91.92% रहा। इस बार पाली के लड़कों ने बाजी मारी है जो जिले भर में चर्चा का विशे बन गया है। फालना की महकप्रित ने 95.67% अंग हासिल कर अपने परिवार और स्कूल का नाम रोशन किया है। उनके परिवार में खुशी का माहौल है और सभी एक दूसरे को मिठाई खिला कर बधाई दे रहे हैं। खिमवाडा की भूमिका ने भी 93.33% अंग प्राप्त किये हैं। भूमिका वर्दमान पबलिक स्कूल में पढ़ती हैं और उनकी इस सफलता ने उनके परिवार और दोस्तों में खुशी की लहर दोड़ा दी है। तो ये थे पाली जिले के कुछ चमकते सितारे जिन्होंने दस्वीं की परीक्षा में शांदार प्रदशन कर अपने परिवार और जिले का नाम रोशन किया है। इनकी महंत और सपनों ने साबित कर दिया है कि सफलता पाने के लिए सिर्फ संकल्प और समर्पन चाहिए। लोकल 18 के लिए पाली से हिमंत लालवानी की रिपोर्ट